पीठ दर्द एक सामान्य स्थिति है जो दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रभावित करती है। यह विभिन्न कारणों हो सकता है, जिसमें खराब आसन, चोट और गठिया जैसी अपक्षयी स्थितियां शामिल हैं। पीठ दर्द हल्के दर्द से लेकर दुर्बल करने वाली स्थिति तक हो सकता है, जिससे रोजमर्रा की गतिविधियों को करना मुश्किल हो जाता है। पीठ दर्द के सबसे आम कारणों में से एक खराब मुद्रा है। ऐसी स्थिति में बैठने या खड़े होने से रीढ़ पर तनाव पड़ता है, जिससे दर्द और परेशानी हो सकती है। उदाहरण के लिए, लंबे समय तक डेस्क पर बैठे रहना या बैठे हुए झुकना पीठ के निचले हिस्से पर अतिरिक्त दबाव डाल सकता है। पीठ दर्द का एक अन्य सामान्य कारण चोट है। पीठ में चोट लगने के कई कारण हो सकते हैं, जिनमें दुर्घटनाएं, गिरना और खेल संबंधी चोटें शामिल हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस और स्पाइनल स्टेनोसिस जैसी अपक्षयी स्थितियां भी पीठ दर्द का कारण बन सकती हैं। पीठ दर्द के लक्षण जकड़न और हिलने डुलने में कठिनाई शामिल हो सकती है। कुछ मामलों में पीठ दर्द शरीर के अन्य भागों में भी फैल सकता है। अगर आप अपनी जीवनशैली में बदलाव जैसे स्वस्थ वजन बनाए रखना और अच्छी मुद्रा का अभ्यास करना भी पीठ दर्द को कम करने में मदद कर सकता है। अंत में, यदि आप पीठ दर्द का अनुभव कर रहे हैं तो कारण और उचित उपचार निर्धारित करने के लिए स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर को देखना महत्वपूर्ण है।